Welcome to our channel Law Kaksha student. जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता को डिस्कस कर रहे हैं और आज हम BNSS में CHAPTER 4 को डिस्कस करेंगे। देखिए, CHAPTER 4 की हेडिंग क्या है? जो CHAPTER 4 की हेडिंग है वो दो पार्ट्स में डिवाइड है। क्या कहती है heading? Powers of superior officers of police, यानी कि जो सुपीरियर ऑफिसर्स हैं उनकी पावर के बारे में बात करेगा CHAPTER 4, और aid to magistrate and the police, यानी कि मजिस्ट्रेट साहब को कब एड करना है, पुलिस ऑफिसर्स को कब एड करना है, किस सिचुएशन में एड करना है, असिस्ट करना है, उस बारे में CHAPTER 4 बात करता है। सेक्शंस, देखिए CHAPTER 4 जो है हमारा वो कहाँ से कहाँ तक है? सेक्शन 30 से लेके सेक्शन 34 तक। वन बाय वन हम क्या करेंगे, प्रोविजंस को डिस्कस करेंगे। तो नंबर 1 प्रोविजन क्या कहता है, यानी कि सेक्शन 30 क्या कहता है? Powers of superior officers of police. Superior officers enjoy the same power officer in charge of the police station throughout the local area to which they are appointed. यानी कि सिंपल वन वर्ड में कहूँ तो क्या चीज़ होती है, वन लाइन में, sorry, superior officer same power को एंजॉय करता है। जो पावर कौन एंजॉय करता है, यानी कि जो पावर किसके पास होती है, officer in charge of police station, यानी कि पुलिस स्टेशन के इंचार्ज के पास जो पावर होती है वही सेम पावर किसके पास होती है, सुपीरियर ऑफिसर्स के पास होती है। आगे चलते हैं, section number 31, public when to assist magistrates and the police, यानी कि जो हम लोग हैं कब किस सिचुएशन में मजिस्ट्रेट को और पुलिस को असिस्ट करेंगे। देखते हैं, every person is bound to assist, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति क्या है, बाउंड है असिस्ट करने के लिए, किसे, मजिस्ट्रेट साहब को और पुलिस ऑफिसर्स को। कब, किस सिचुएशन में, तो सिचुएशन क्या है, कौन से केसेस में हम बाउंड है। प्रिवेंटिंग दी एस्केप, यानी कि किसी भी एस्केप को क्या रोकने के लिए हम बाउंड है। हमें पता है कि ये व्यक्ति भाग रहा है और हमें पता है इसने कोई भी कॉग्निजेबल ऑफेंस करा और पुलिस इसके पीछे लगी हुई है, तो उसको वो भाग ना जाए उस चीज़ को रोकने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए किस चीज़ को, ब्रीच ऑफ पीस को प्रिवेंट करने के लिए कि कोई भी व्यक्ति क्या कर रहा है, पब्लिक प्रॉपर्टी को इंजर, मतलब इंजरी प्रोवाइड कर रहा है, पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान कर रहा है या नुकसान पहुंचा रहा है, नुकसान कर चुका है, इन सब चीज़ों को प्रिवेंट करने के लिए हम सब बाउंड है कि हम क्या करेंगे, मजिस्ट्रेट साहब को और पुलिस को असिस्ट करेंगे। लेट्स सपोज एग्जांपल से समझते हैं, बहुत ईजी है। एक व्यक्ति है ये, अब वो मेरे घर के पीछे रहता है, अब वो वहाँ पे कोई भी पब्लिक प्रॉपर्टी है उसे तोड़ रहा है, खराब कर रहा है या उसमें से कोई भी चीज़ बेच रहा है, तो यहाँ पे हमारी ड्यूटी है, हम बाउंड है कि हम क्या करेंगे, पुलिस को या मजिस्ट्रेट साहब को क्या करेंगे, इस इंफॉर्मेशन के बारे में बताएंगे, उस चीज़ को रोकने के लिए। ठीक है, आगे चलते हैं।
अब देखते हैं बेयर एक्ट से chapter number 4 from 30 to 34, power of superior officers of police and aid to magistrate and the police. First section क्या है? Section 30, powers of superior officer of police. Police officer superior in rank to an officer in charge of police station may exercise same powers, यानी कि कोई भी पुलिस ऑफिसर है जिसकी रैंक क्या है, ऑफिसर इंचार्ज से सुपीरियर है, वो भी सेम पावर को एक्सरसाइज करता है जो पावर किसके पास होती है, ऑफिसर इंचार्ज के पास होती है। किसी भी स्टेशन में, पुलिस स्टेशन में जो ऑफिसर इंचार्ज, देखिए कोई भी पुलिस स्टेशन है उसके क्या है, इंचार्ज है, officer in charge of police station, उसके पास जो पावर होती है वही सेम पावर क्या करते हैं, सेम पावर दी गई है या सेम पावर एक्सरसाइज कर सकते हैं कौन, वो पुलिस ऑफिसर जिसकी रैंक क्या है, उस इंचार्ज से सुपीरियर है। ऑफिसर इंचार्ज से सुपीरियर रैंक वाले भी सेम पावर एक्सरसाइज करते हैं, एंजॉय करते हैं, जो किसके पास होती है पावर, इंचार्ज के पास होती है, officer in charge of police station के पास। गॉट इट? आगे चलते हैं, किस सिचुएशन में हमें असिस्ट करना है, किस सिचुएशन में हम बाउंड हैं असिस्ट करने के लिए, किसे, मजिस्ट्रेट साहब को और पुलिस ऑफिसर को। कब? Every person is bound to assist a magistrate और police officer reasonable demanding his aid. Reasonable demanding his aid का मतलब क्या है? देखिए, यानी कि जहां पे एक रीजनेबल डिमांड करी जा सकती है किस चीज की, मदद की, किस चीज को रोकने के लिए, स्केप को रोकने के लिए, किस चीज को, ब्रीच ऑफ पीस, यानी कि शांति बनाए रहे, हमारी सोसाइटी में क्या रहे, पीस रहे, उस चीज को रोकने के लिए क्या कर सकते हैं, हमें असिस्ट करना पड़ेगा। We are bound to assist magistrate और पुलिस ऑफिसर। ठीक है, कोई भी पर्सन कोई भी इंजरी प्रोवाइड कर रहा है, इंजरी दे रहा है, इंजरी अटेम्प्ट कर रहा है, यानी कि कोई भी पब्लिक प्रॉपर्टी है जो हमारी यहाँ पब्लिक प्रॉपर्टी है उसको नुकसान पहुंचा रहा है, उस चीज को रोकने के लिए हम क्या है, बाउंड है कि हम असिस्ट करेंगे पुलिस ऑफिसर को और मजिस्ट्रेट को। आगे चलते हैं, section 32, aid to person other than police officer executing warrant. When a warrant is directed to a person other than a police officer, other than a police officer, any other person may aid in the execution of such warrant if the person to whom the warrant is directed be near at hand and acting in the execution of the warrant. Let's suppose court ने क्या करा, पुलिस ऑफिसर को नहीं, किसी भी एक व्यक्ति, लेट्स सपोज ए मान लीजिए, इस व्यक्ति को होगा क्या कहा कि आप क्या करेंगे, वारंट को एग्जीक्यूट करेंगे। यहाँ लिख रखा है warrant is directed to a person other than police officer. तो यहाँ पे हमारी ड्यूटी है कि हम क्या करेंगे, उसके वारंट को, यानी कि ए व्यक्ति क्या कर सके, वारंट का एग्जीक्यूशन कर सके, उसमें हम क्या करेंगे, उस व्यक्ति को मदद करेंगे, असिस्ट करेंगे। क्लियर? किस चीज के लिए, एग्जीक्यूशन ऑफ वारंट के लिए। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए ये पूरा सेक्शन आपको, सेक्शन जो 33 है वो क्रैम करना पड़ेगा, इसमें मैं कोई भी हेल्प नहीं कर सकता। ये सिचुएशंस वो बताई है जिसमें कुछ ऑफेंसेस दिए हैं। ये सारे ऑफेंसेस कहाँ के हैं, बीएनएस के, भारतीय न्याय संहिता के हैं। यानी कि इन ऑफेंसेस की सिचुएशन में एक पर्सन जो भी है, हम सब, हम बाउंड है कि हमें क्या करनी पड़ेगी, बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी, असिस्ट करना पड़ेगा। कोई भी व्यक्ति ये ऑफेंस कर रहा है तो वी आर बाउंड, अगर हमें इनके बारे में अवेयर है कि ये कमीशन हो सकता है या हमें पता भी है कि कोई व्यक्ति इस ऑफेंस को करने वाला है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन की जानकारी मजिस्ट्रेट साहब को या पुलिस ऑफिसर को देनी होगी। अब चलते हैं सेक्शन 34 में, लास्ट सेक्शन पे। सेक्शन 34 किस बारे में बात करता है हमारा, जो पहले हमारा सेक्शन 40 था सीआरपीसी का, ऑफिसर की ड्यूटी के बारे में बात करता है और हमारे हर लोगों की, यानी कि आपकी हमारी सबकी ड्यूटी के बारे में बात करता है कि हमें क्या करना है कि कोई भी इंफॉर्मेशन है वो इन्फॉर्मेशन देनी होगी मजिस्ट्रेट साहब को या पुलिस ऑफिसर को। कौन सी इन्फॉर्मेशन है, किस कनेक्शन में इन्फॉर्मेशन है, देखते हैं। सेक्शन 34 की मेन हेडिंग क्या कहते हैं, duty of the officer employed in connection with the affairs of a village to make certain reports. यानी कि अगर कोई भी ऑफिसर एम्प्लॉयड करा गया है किस चीज़ को मैनेज करने के लिए, किस चीज़ को देखने के लिए, जो भी एक विलेज है उसमें जो भी हमारे कंडक्ट्स हो रहे हैं उन सब की इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, तो वहां पे वो व्यक्ति बाउंड होगा। मतलब कोई भी ऑफिसर, किसी भी ऑफिसर को हमने ए को अपॉइंट करा है किसी भी गांव के लिए कि इसमें जो भी ऑफेंसेस हैं, जो भी इंफॉर्मेशन है ऑफेंसेस से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको क्या करनी है, देनी है। तो जब इसी चीज़ के लिए अपॉइंट हुआ तो यहाँ पे इस ऑफिसर की ड्यूटी भी होगी कि वो क्या करेगा, बिल्कुल सही, विलेज में होने वाले कंडक्ट्स जो भी रिलेटेड टू ऑफेंस होंगे या इंटेंशंस होंगे उन सब की इंफॉर्मेशन किससे करेगा, कम्युनिकेट करेगा, किससे, मजिस्ट्रेट साहब से और पुलिस ऑफिसर से। गॉट इट। अब एक बार रीड आउट करते हैं। यहाँ पे मेन हेडिंग में तो लिख रखा है एवरी ऑफिसर, यानी कि duty of the officer, but जो प्रत्येक व्यक्ति है जो उस गांव में रहता है उसकी भी ड्यूटी बनती है, और जो व्यक्ति अपॉइंट हुआ है यानी कि जो ऑफिसर अपॉइंट हुआ है उसकी भी ड्यूटी बनती है कि वो क्या करेगा, कम्युनिकेट करेगा किससे, मजिस्ट्रेट साहब से और पुलिस स्टेशन के जो इंचार्ज है उनसे कम्युनिकेट करेगा। अगर उसे कुछ भी पता चलता है, किस बारे में पता चलता है, कौन सी इंफॉर्मेशन के लिए, किस चीज़ के लिए, ये लिखा ना शेल मतलब मैंडेटरी है, फोर्थविथ तो मतलब इमीडिएटली, कोई भी ऑफिसर कोई भी व्यक्ति इमीडिएटली मैंडेटरी सिचुएशन है उसे कम्युनिकेट करना होगा मजिस्ट्रेट साहब से या officer in charge of nearest police station से। किस सिचुएशंस में, सिचुएशंस देखते हैं। अगर आपको बैकग्राउंड नॉइज आ रही है तो प्लीज उसे इग्नोर करें। एनी नोटोरियस रिसीवर और vendor of stolen property in और नियर सच विलेज, यानी कि विलेज में या विलेज के आसपास कोई भी व्यक्ति अगर आपको पता उसने कोई प्रॉपर्टी चोरी करी है या वो चोरी की व्यक्ति उसके पास है, तो इस चीज़ की इंफॉर्मेशन आप किसे देंगे, मजिस्ट्रेट साहब को या ऑफिसर इंचार्ज को, ठीक है, पुलिस स्टेशन के, ठीक है। बी क्लॉज क्या कहता है, resort to any place और passage through such village knows और reasonably suspect to be robber, escaped convict और प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर। अब देखिए इसे ध्यान से समझिए। अगर आपको ऐसा लगता है जो आपके गांव में एक व्यक्ति है ए, ठीक, अब ये क्या है? आपको ऐसी शंका है कि ये रॉबर है या एस्केप्ड कन्विक्ट है या प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है, तो इस चीज़ की इंफॉर्मेशन भी आप किसे देंगे? मजिस्ट्रेट साहब को या बिल्कुल सही officer in charge of police station को आप ये इन्फॉर्मेशन देंगे कि मुझे लगता है कि जो हमारे गांव में ए रहता है या इस गांव से जो गुजर रहा है ए, वो क्या है, रॉबर है, एस्केप्ड कन्विक्ट है या प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है। ऐसे आपको शंका भी है, ठीक है, तो आप जानते हैं कि ये रॉबर है या आपको शक है कि ये रॉबर हो सकता है, एस्केप कन्विक्ट हो सकता है, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हो सकता है, तो इस चीज़ की इंफॉर्मेशन आप मजिस्ट्रेट साहब और पुलिस ऑफिसर को देंगे। ठीक है, अब आते हैं सी पॉइंट। सी पॉइंट क्या कहता है? कमिश्नर और इंटेंशन टू कमिट। देखो, इन और near such village any non bailable offence और any offence punishable under section 189 and 191। कोई भी ऑफेंस आपके गांव में या आपके गांव के आसपास हुआ है या किसी व्यक्ति की इंटेंशन है उस ऑफेंस को करने की, और वो ऑफेंस कैसा ऑफेंस है? नॉन बेलेबल ऑफेंस, तो आप इसकी इंफॉर्मेशन भी देंगे किसे? मजिस्ट्रेट साहब को और officer in charge of police station को। और कोई भी ऑफेंस अगर पनिशेबल कहाँ है, बीएनएस में 189 में या 191 में पनिशेबल है वो ऑफेंस, उस ऑफेंस की अगर वो कमिट हुआ है या इंटेंशन है किसी व्यक्ति की कमिट करने की, इसकी इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल सही मजिस्ट्रेट साहब और officer in charge of police station को देंगे। अब आते हैं डी। डी क्या कहता है? अकरेंस इन और near such village of any sudden और अननेचुरल डेथ। देखिए सिंपल सी बात, इन और नियर आप समझ रहे हैं ना, आपके विलेज में, अपने के विलेज के आसपास ऐसी कोई घटना हुई है, ठीक है, अगर कोई अननेचुरल डेथ है, ये आपका गांव है, अब इस गांव में एक छोटे से घर में अचानक से, अचानक से कोई डेथ हो गई, एक व्यक्ति है उसकी डेथ हो गई और जो उसके फैमिली मेंबर है उन्होंने कुछ नहीं बताया और उसे जलाने चले गए, ठीक। तो यानी कि अगर आपको यहाँ शक लग रहा है, जो आपकी सिचुएशन है वो क्या है, सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस अराइज हो रहे हैं, तो वहाँ पे आप इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन, ये इन्फॉर्मेशन किसे देंगे? मजिस्ट्रेट साहब और बिल्कुल सही officer in charge of police station को। एग्जाम्पल से समझते हैं, ये एक घर है, एक घर में बहुत अच्छा घर था, इसमें ए भी रहता था, बी भी रहता था, सी भी रहता था, B and C family member है और ए था। अब अचानक से ए मर गया और उनके जो घर वाले हैं कुछ एक अलग से रिएक्शन दे रहे हैं, उन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा कि ए मर गया। तो यानी कि ऐसी सिचुएशन आपको लग रही है कि बी ने और सी ने ही ए को मारा है, कोई प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग है, किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग। तो अगर आपको ऐसी कोई भी हाँ आपको लग रहा है कि हाँ यार यहाँ पे क्या है सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस हैं उसकी डेथ से रिलेटेड, तो आप इस इन्फॉर्मेशन को सीधे ही जाते मजिस्ट्रेट साहब या officer in charge of police station को देंगे इन्फॉर्मेशन, ठीक है। अब आते हैं ई। ई में कुछ हमारे बीएनएस के ऑफेंसेस हैं बताए गए हुए, उन ऑफेंसेस की सिचुएशन में आपको लगता है ऑफेंसेस हुए हैं या इंटेंशन है किसी व्यक्ति की, तो वो आप क्या करेंगे, बिल्कुल से इन्फॉर्मेशन को आगे कम्युनिकेट करेंगे। एफ क्या कहता है?
अगर कोई भी मैटर किसी चीज़ पे इफेक्ट डाल रहा हो, affect the maintenance of order, prevention of crime, safety of the person, तो आपकी ड्यूटी क्या बनती है, बिल्कुल से कि आप कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं one by one bare act से। Duty of officer employed in connection with the affairs of police to make certain reports. Every officer employed in connection with the affairs of a village and every person residing, तो यहाँ पे हमें समझ आ गया कौन कौन, जो ऑफिसर एम्प्लॉयड करा गया है, अपॉइंट करा गया है, ठीक, या कोई भी व्यक्ति अगर उस गांव में रहता है तो उसकी क्या है ड्यूटी बनती है मैंडेटरी, शेल मतलब होता है मैंडेटरी, और फोर्थ मतलब होता है इमीडिएटली कम्युनिकेट करेगा किससे, मजिस्ट्रेट साहब से या officer in charge of nearest police station से, कौन सी कोई भी इंफॉर्मेशन जो हमारी क्या है नीचे दी गई है। इन इंफॉर्मेशन की अगर कोई भी इस बारे में पता चलता है तो ऑफिसर तुरंत मजिस्ट्रेट साहब को या officer in charge of police station को बताएगा। कोई भी व्यक्ति जो गांव में रहता है उसे इन सिचुएशंस के बारे में पता चलता है तो वो तुरंत क्या करेगा, कम्युनिकेट करेगा, ठीक है। ये क्या कहती है, ये सिचुएशन कौन सी सिचुएशन है कि कोई भी स्टोलन प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन है कि हाँ यहाँ पे एक व्यक्ति है उसने कोई चोरी करी है, आपको ऐसा लगता है आपके गांव में, आपके गांव से थोड़ा सा हटके कहीं आसपास रहता है। अब ये इन और नियर को ध्यान से समझ लेना, ये गांव हो गया और ये गांव के आसपास के एरिया में भी आपको पता चला है कि एक व्यक्ति है जो यहाँ से आया है, यहाँ रहता है, वो भी व्यक्ति है, उसने दिल्ली से कोई चोरी करके लाए, तो आप इस इन्फॉर्मेशन को भी बिल्कुल सही कम्युनिकेट करोगे। सेकंड प्रॉपर्टी, सेकंड हमारा क्या कहता है क्लॉज, सेकंड सिचुएशन क्या है, अगर आपको क्या होता है, साफ साफ लिख रखा है, अगर आपको पता है या रीजनेबली क्या है सस्पेक्ट है कि वो व्यक्ति क्या है, रॉबर है या एस्केप कन्विक्ट है या प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर, आप जानते हैं कि जो ए आया है हमारे गांव में वो क्या है, रॉबर है या एस्केप्ड कन्विक्ट है या प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है, या आपको शंका है कि ये क्या हो सकता है, रॉबर हो सकता है, एस्केप्ड कन्विक्ट हो सकता है, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हो सकता है, इस चीज को आप कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। ऑफिसर भी कम्युनिकेट करेगा और हमारे पर्सन्स भी क्या है, बाउंड है, ठीक है। कौन से पर्सन जो क्या है, रेजिडेंट्स है उस गांव के, ठीक है, तो गांव के निवासियों की बात करी गई है, ठीक है, गांव के लोगों की। सी क्या कहता है, अगर आपको पता है कि किसी व्यक्ति ने कोई भी ऑफेंस कमिट करा है या उसकी इंटेंशन है कौन से ऑफेंस को कमिट करने की, कोई भी ऑफेंस मतलब नॉन बेलेबल ऑफेंस को, आपको पता है कि ए ने कोई भी नॉन बेलेबल ऑफेंस कमिट करा है या ए की इंटेंशन है वो ये ऑफेंस करे, तो आपकी ड्यूटी बनती है कि आप कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। अगर कोई भी ऑफेंस पनिशेबल है 189 में एंड 191 में हमारे बीएनएस में, तो उस ऑफेंस की भी इंफॉर्मेशन आप कम्युनिकेट करेंगे। आगे चलते हैं, अननेचुरल डेथ को रिलेटेड है हमारा ई डी क्लॉज। डी क्लॉज कहता है कि किसी भी व्यक्ति की कोई भी अननेचुरल डेथ हुई है और जो उसके डेथ में आप जो देख रहे हैं वो कैसे सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस है, यानी कि उसकी डेथ को रिलेटेड कुछ हमारे लग नहीं रहा ठीक से कि मृत्यु भी हो गई, कुछ मतलब लाइक ऐसी सिचुएशन अराइज है जो सस्पिशियस, जो शक कर रही है क्रिएट, जैसे मैंने आपको भी एग्जांपल में बताया था कि तीन व्यक्ति हैं ए बी एंड सी, और एक ही मृत्यु हो गई और बी और सी रो ही नहीं रहे, रिएक्ट ही नहीं कर रहे, वो बहुत खुश हैं कि ये मर गया। तो ऐसी सिचुएशन अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप इसकी इन्फॉर्मेशन को कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। और आपको किस चीज़ क्या मतलब मेन चीज़ क्या लग रही है कि कोई भी यहाँ पे क्या हुआ है, जिसकी डेथ हुई है वो कैसे हुई है, कोई भी नॉन बेलेबल ऑफेंस कमिट हुआ है, ऐसा लगता है कि बी और सी ने मारा है, ऐसे सिचुएशंस में हमारा डी क्लॉज कहता है कि we are bound to communicate. E clause क्या कहता है? ई क्लॉज क्या कहता है? मैंने आपको बताया था जो बी एन एस के ऑफेंस हैं, और इन ऑफेंस की आपको क्या लगती है कि ऑफेंस कमिट करेंगे किसी ने या किसी व्यक्ति की इंटेंशन है, तो आप क्या करेंगे, बिल्कुल सही इस चीज़ को कम्युनिकेट करेंगे। एफ क्लॉज क्या कहता है, जो मैं आपको बता चुका हूँ सारे, मेंटेनेंस ऑफ ऑर्डर से रिलेटेड कोई भी मैटर है वो अफेक्ट डाल रहा है किस पे, मेंटेनेंस ऑफ ऑर्डर पे, प्रिवेंशन ऑफ क्राइम पे, या सेफ्टी ऑफ द पर्सन और प्रॉपर्टी पे कोई भी अफेक्ट डाल रहा है कोई भी मैटर, तो उस मैटर की इन्फॉर्मेशन आप क्या करेंगे, कम्युनिकेट करेंगे। गॉट इट। और यहाँ पे जो हमारा सेकंड क्लॉज है 34 का क्लॉज 2 यानी कि सबसेक्शन 2, वो क्या कहता है, विलेज में क्या आएगी, लैंड, सारी गांव की सारी लैंड इंक्लूड होगी। प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर आप सभी को पता है। एंड थर्ड वाला क्या कहता है, officer employed in connection with the affairs कौन होगा, कौन व्यक्ति होगा, कोई भी व्यक्ति हो सकता है जो क्या है, लिखा हुआ means a member of panchayat of the village, मतलब विलेज पंचायत का कोई भी सदस्य हो सकता है या कोई भी अदर पर्सन हो सकता है जिसे अपॉइंट करा गया है किस चीज को परफॉर्म करने के लिए, बिल्कुल सही, perform any function, any function जो किससे रिलेटेड हो, function administration of the village से रिलेटेड फंक्शन परफॉर्म करने के लिए अपॉइंट करा गया है, वो व्यक्ति क्या कहलाएगा, बिल्कुल सही, officer employed in connection with the affairs of the village. Hopefully आप सभी को CHAPTER 4 BNSS का सेक्शन 30, 31, 32, 33, 34 सेक्शन सारे के सारे अच्छे से क्लियर हो। अगर कोई डाउट आता है, देखिए ये थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है, देखो इंपॉर्टेंट हर चीज़ होती है बट ये थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप एक बार वीडियो को दो बार भी देख लेंगे तो मोर देन सफिशिएंट रहेगा। और होपफुली आप सभी के सारे डाउट्स क्लियर हुए हो। अगर अभी भी आपको कोई प्रॉब्लम है किसी भी सीरीज में, किसी भी वीडियो में, किसी भी कंटेंट में, तो please it's a humble request to all of you, आपको हेजिटेट करने की जरूरत नहीं है, आप मेरे से फ्रीली कनेक्ट कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पे या मेरे व्हाट्सएप पे। मेरा नंबर आप सभी को स्क्रीन पे रिफ्लेक्ट हो रहा होगा और मेरा यूजर नेम इंस्टाग्राम का स्क्रीन पे रिफ्लेक्ट हो रहा होगा। Thank you so much for your love, for your support. And एक रिक्वेस्ट है सभी से, प्लीज प्रेस बेल आइकन, जिससे आप सभी को मेरी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you so much once again, have a nice day.